सो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ लेटेस्ट XSR 155 का न्यू अपडेट। तो आज के रिव्यू में मैं आपको सारी डिटेल दूंगा इंडिया में लॉन्च होने वाली यामाहा की brand new bike XSR 155। इस बाइक ने ऑलरेडी काफ़ी धूम मचा रखी है इंटरनेशनल मार्केट में एंड इस बाइक की काफ़ी हाइप है इंडियन मार्केट में लॉन्च की, लेकिन अब तक यामाहा की तरफ से अपडेट नहीं आया इसके इंडिया लॉन्च को लेकर, जो कि अब फाइनली अपडेट आ गया जिसका आपको काफ़ी टाइम से वेट था। सो अगर आप XSR 155 को बाय करने का सोच रहे हो तो ये वीडियो आज आपके लिए स्पेशली इंपॉर्टेंट होने वाली है। एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको XSR 155 इतनी ज़्यादा क्यों पसंद है। सो चलिए शुरू करते हैं आज के रिव्यू को एंड बात करते हैं ऑल न्यू XSR 155 के न्यू लॉन्च अपडेट्स के बारे में। एंड इस साल यामाहा डीलरशिप मीट पर काफ़ी सारी अपकमिंग न्यू बाइक को शोकेस करेगा फेस्टिवल सीजन में, जिसमें से XSR 155 को तब ऑफिशियली रिवील करेगा लॉन्च के लिए इंडिया में। सो ये इवेंट होगा अगस्त या फिर मिड सितंबर तक। उसके बाद XSR 155 को लॉन्च कर दिया जाएगा ऑफिशियली इंडिया में। सो ये bike same XSR 155 international bike ही आपको देखने को मिलेगा BS6 norm के साथ। डिज़ाइन इसका बिल्कुल लेटेस्ट होगा, जिसमें आपको फ्रंट सेक्शन में गोल्डन फिनिश में USD suspension मिलेगा। कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी प्रीमियम होगा। सीट सिंगल होगी बेस्ट क्वालिटी लेदर सीट के साथ। इंजन से लेके फीचर तक एंड इस बाइक का डिज़ाइन बेस्ट क्वालिटी में आपको मिलेगा देखने को। एलॉय व्हील इसमें ट्यूबलेस टायर के साथ मिलेंगे, दोनों व्हील में डिस्क ब्रेक होगी एंड इस बाइक में आपको स्लिपर एंड सिस क्लच जैसा प्रीमियम फीचर भी मिलेगा। XSR 155 में सेम R15 version 4 वाला इंजन यूज़ किया जाएगा। इंजन साइज होगा इसमें 155 सीसी liquid cool four stroke BS6 compliant engine, जिसमें ओवरऑल पावर होगी 18.5 PS की maximum power. Number of gear होंगे 6 स्पीड ट्रांसमिशन के साथ। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी आपको कॉम्पैक्ट साइज में मिलेगी 10 लीटर की एंड इस बाइक की सीट हाइट होगी 815 mm की, जो कि सेम MT-15 जितनी है। तो अगर आपकी मिनिमम हाइट 5 फुट 5 इंच है तभी आप XSR 155 को इजीली राइड कर सकेंगे। एंड माइलेज मिलेगी इसमें आपको 45 की। टॉप स्पीड ये बाइक जनरेट करेगा 140 की। XSR 155 की अगर हम फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको प्रीमियम फीचर्स मिलेंगे यामाहा की तरफ से। राउंड डिजिटल मीटर कंसोल के साथ इसमें आपको कनेक्टिविटी भी ऑफर करी जाएगी। कनेक्टिविटी आपको इंटरनेशनल मॉडल में नहीं मिलती, लेकिन जो XSR 155 Indian version होगा उसमें आपको कनेक्टिविटी भी मिलेगी। फ्रंट में होगा सिंगल चैनल ABS and इसमें आपको LED round tail light भी मिलेगी। हॉलोजन इंडिकेटर भी इस बाइक में आपको ऑफर किया जाएगा। साइड में इसमें स्टाइलिश कॉम्पैक्ट साइज एग्जॉस्ट भी मिलेगा। सो अब बात कर लेते हैं अपकमिंग XSR 155 के प्राइसिंग के बारे। सो प्राइस इसका होगा अराउंड 1,50,000, जो कि थोड़ा सा कम रखा जाएगा MT-15 से। एंड लॉन्च होगा XSR 155 का इंडिया में अक्टूबर या फिर नवंबर मंथ में फाइनल। एंड ये बाइक टक्कर देगा Honda, Jawa and Royal Enfield जैसे बाइक को। किस किस की फेवरेट बाइक है XSR 155 comment section में ज़रूर बताएं।
सो होप करता हूँ आज की वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो। एंड आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है किसी भी बाइक के रिलेटेड। चलिए मिलते हैं अगले रिव्यू में।